हेलो बच्चों, आपको एक सच्चे और अच्छे मित्र के कहानी के बारे में बताते हैं। कृष्णा के एक मित्र थे सुदामा। गुरु के आश्रम में दोनों मित्र साथ साथ पढ़ते थे। बड़े होने पर कृष्णा द्वारका चले और वहाँ के राजा बने, लेकिन सुदामा बहुत गरीब थे। एक दिन सुदामा की पत्नी ने सुदामा से कहा, कृष्ण आपके मित्र हैं, आप उनके पास जाके मदद क्यों नहीं मांगते? सुदामा बोले, मैं मित्र के पास खाली हाथ कैसे जाऊं? तब सुदामा की पत्नी पड़ोस के घर से कुछ चावल लाए और पोटली में बांधकर सुदामा को दे दिए। सुदामा कुछ सोचते हुए घर से निकले और चलते चलते महल के द्वार पर पहुंच गए। कृष्णा के द्वारपाल ने रोका और पूछा, आपको किससे मिलना है? सुदामा ने स्वयं को कृष्ण का मित्र बताया। सुदामा का नाम सुनते ही कृष्ण दौड़कर आए और सुदामा को गले लगा लिया। फिर आदर से उन्हें अंदर ले गए। अपनी सिंहासन पर बिठाया और सुदामा के पैर धोए। फिर दोनों बहुत देर तक बचपन की बातें याद करके हंसते रहे। कृष्ण ने सुदामा से कहा, मित्र, भाभी ने मेरे लिए कुछ उपहार नहीं भेजा? सुदामा ने कुछ संकोच के साथ चावल की पोटली कृष्णा को दे दी। कृष्णा ने बड़े प्रेम से उन चावलों को खाया। कुछ दिन कृष्णा के पास रहकर सुदामा अपने घर वापस आ गए। घर पहुंचते तो देखा कि घर झोपड़ी के स्थान पर सुंदर महल देखा। सुदामा ने कृष्णा को मन ही मन धन्यवाद दिया। कृष्णा ने अपनी दोस्ती का मान रख लिया। इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि सच्ची मित्रता कोई भेदभाव नहीं मानती। धन्यवाद।